दो आज की जो कहानी है सच्ची घटना पर आदारित है पूरा प्रेक्टिकल केस है जिसमें एक महिला जोब करती है जी हां मंनलब एक वर्किंग जोब करती है लेकिन उसकी जो लड़ाय थी साधी सिद्या जिन्दकिती उसका तलाग तक की पूरी कहानी बताने वाला हूं इस उसके बाद में से उनके बीच में केस चल रहा था और तीन साल के अंदर उनका डाइवोर्स हो गया उसके बाद में साधी से पहले भी लड़की अपने मायके के लिए सब कुछ करती गई क्योंकि मायके की पूरी जिम्मेदारी उठाएती थी मायके में वही एक वरकिंग लेड लेडिज है या जिससे नोकरी करने वाले पतनी से जो साधी करते हैं उन दोनों के लिए वीडियो कापी महत्यपुन होने वला इस वीडियो के इंटे जरू देख लेना तो चले दोस्तों नो टाइम पास्ट नो बक्वास सिधा करते हैं काम की बात मैं हूं हैंस देखे दोस अगई तो माय induce करने लगी तो लेकर रहे वह जोगए कुल कुछ बीकर नहीं लेकर ता रहते है बाहे विशत में ये करना था तो ङूदर से ना दे तो वह पंगा हुने लग गये आब माय के वालों को देने लगी तो उदर से हैसमी सास पती की कि मा रिमोन चलाने लग sneaking तो मैला कहने कहीं से परेशान हो गए पती कुछ नहीं कहता था यहां पर लेकिन दिक्कत आती थी कि कहने पते भी मा के सपोर्ट में रहता था ठीक है उसी प्रकार से मा उधर भाईयों का सोचने में लगे रहती थी अब सब यहां पर पत्नी बीच में पस गई देखिए यहां पर नोक्री करने वाले पत्री को कोई समझ नहीं रहा ना तो पार्टनर समझ रहा नहीं उदर माई कीवाले समझ अब यह कहन से घरों में घरो इसे बात में बताता हूं तो उस कंडिईर में महाण लीजेगा दूर जाके तू जोब करती थो क्रडिशन कटरें उसके बाद पत्री ने पुरी करें लएञे तो फटल सुपार होने सुझा सबकिता वी जो भी की उस बेटी ने उसी ही उस घर में वेलू डाउन हो गई वो भाई उससे बात करना तक नहीं और एक साल के बाद वो भाई यह कह देता है कि तेरी वज़े से हमारे पत्ति पत्री के बीच में लड़ाई हो रही है तो अमारे घर से निकल जा मत आया करें आपने अब बहुत आट होके अपने क्वार्टर पर रहने लग गए सिंगल सी बात है लेकिन उस चीज को एक चीज समझ आ गया उस महिला को तलाग भी हो गया पत्ति की तरफ से अगर वह चाहती तो उसका रिष्टा बज सकता था साधी सुधा रिष्टा भी बज सकता था लेकिन उसकी हमें सायाद रखना है आप अपने बच्चों के लिए अपने लिए आप अपने परिवार की जिम्मेदारी मत उठवा दीजिए बीवी पे अन्यताब का रिष्टा नहीं टिकने वाला यह बात आप समझ लेना ठीक है तो उसके बाद पत्ति से तलाक हो जाता है लेकिन पत्त हमाई के सहले लिए लिए उनके वह से अपना हिस्सिएदारी की होती है यह जोग करती है तो लोग क्या कहेंगे इस चकर सब्सक्र में Palus लेकिन बाद में यह लोग है ना उसी को ब्लेक्मेल करके घर बशने ने रिष्टा तक तोड़ने की बाते कर देते हैं लोग तो सब यहां पे लड़की का तलाक हो गया आज की डाइवोर्स है कोई भी साधी दूश्री करने वाली है क्योंकि उसको प्रेक्टिकल समझ आ गया में लड़की रहती भी है उसको पता कि आए जिन केसे देखे सवराल में जाओगे तो आपको शेजरी से वहां पर कंट्रोल होगा इससे अच्छा की नोकरी ना करें आज यह कहती कि भी आप मैं नोकरी ना करती तो अच्छा हो था और साथ में महिलां को यह एक बात समझा द आपके बाल बच्चे तो अपने बच्चों को पढ़ाओ लिखाओ सब सच्छा यही है ठीक है माय के वाले ब्लेक मिल करते रहेंगे जानबुच के ऐसे फेमिली में अब देखिए कहीं लोग कहेंगे ऐसा अर्जगह नहीं होता जी हां मैं जानता हूं हर जगह नहीं होता कह को टाचीस में बाही आये नोकरी करते अंहें सिंपल बात है ठीक है और कहीं चाएसे कितना जाउ होता है कि भैया कुई कि स सपर्वाल वाले पी लड़ाएं देखके साधी करते शेड़ि देखके साधी करते शेड़ि eg नहीं दोगे उस दिल रिष्टा खतम हो जाएगा माय के वाली भी अपनी किसे करा देंगे घर बनवा देंगे यह करवा देंगे इतना करा दो उदार देदो बाद में देदेंगे कोई नहीं देते हैं लोग ठीक है इस मज़ें से हर महिला को एक समझना पड़ेगा कि वह या कितना कुछ कर लो माय के वालों के लिए जिस दिन वाईयों की साधी हो गए उस दिन तुम से राम राम भी नहीं करोगे और तुम ही उन बाईयों की लड़ाय की वज़त तुम ही बन जाओगी भावियों से तो तुम खुद का गरबस आओ उसमें पडर आपकी साधी आपकी साधी औरी 50 साल के आपके उमडर है साठ सतर साल की जोतील साल में जमयमोंगा इस उम्मर अप सिंगल भी रह सकते हैं क्या दिक्क्त लेकिन माय के वाले में माह यह एह मारोल निभाएगी मेरी बेट्टू के लिए जितना हो सके बेट्टी तो जा चुकी अब दूसरे का वंसर चला आएगी वह तो इस टाइप की मेंटलिटी ब्रेक मेल किया जाता है महिलां को और यह चीज़ें प्रेक्टिकल जब कैसे देखते हैं कई महिलां को वाके पूछते नहीं तो वाके उनका धर्द होता है क्यार कास हमको भी को समझेने वाला होता कास माबाप इतनी प्रेशर ना डालते तो एक तरह से उनकी जिम्मेदारी बनी रहते उनको एक तरह से इस वज़े से इन माय के वालों को यह भाई जो खाने वाले होते हैं थोड़ा सुदर जाओ तुम भी एक इस्सेदार हो तुमारे लिए तुमारे बैन पेतरक संपती इ लेके चले जाएगी इस से इस वज़े से महला का घर तोड़ने में नोकरी करने वाले कास कर जिस महला एक गर में एक नोकरी करती है उसकी तवाई उसके घर वाले बनाते तोड़ते हैं तोड़ते हैं यह बात प्रेक्टिकल है सच्चा ही है इस चीज़ से यही समझ आता है और साथ में पत्ति को पहले घर बसाना है परिवार बसाना है ठीक है सेजरी पर अपना ध्यान नहीं देना क्योंकि आगे पत्ति कहीं ले लेकि जाने वाली यह चीज में बता दूँ अगर आपने वाके एक दो साल में अच्छे से राखा पत्ति के साथ बस रिष्टे में देने वाली नहीं है आपके बाल बच्चों को पढ़ा भी देगी आपका घर का खर्चा उठाव लेगी बहुत है सापोर्टिंग आज के देट पर इतना भी बहुत होता है यह आज रख लेना इस कंडिशन में आपको समझना पड़ेगा पत्ति को समझना पड़ेगा ना कि कि आप उसकी सेजरी पे नजर रखोगी अन्य ता आप बुरी पस जाओगे और एंड में आपको कहते हैं आप भी इतलाक शुदा हो जाओगे कोई मतलब है ने एक अच्छी काशी पार्टनर को आप खोद होगे और लड़ियों को भी समझना पड़ेगा कि विया दीरी-दीरी आपको नोकरे वाला दुला नहीं दूना चाहिए उस कंडिशन में अपने अपने गर पे रखना चाहिए पती देव को तो उस कंडिशन में कहें ने कहीं साब को एक चीज़ समझना पड़ेगा कि नहीं आपको खुद की मैच्योटी आपकी खुद की दिमाग से चलना थी सोचिया उस कंडिशन में इस वजए से अपनी कमाय का एक पार्ट अपनी इन्वेस्ट में डाली जिसमें आपके लिए आगे चलकर आपके काम आज सकें जी हां यह बात आप प्रेक्टिकल समय लेना अन्यता आपको कापी भारी नुक्सान उठाना पड़ सकता है तो उम की नहीं रहोंगे उम्मेट करता है आपके समझ में